हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे SA vs IND Dream11 stats plus info, यानी साउथ अफ्रीका और इंडिया के बीच में जो टेस्ट मैच नंबर थ्री स्टार्ट होने वाला है उस मैच के बारे में बात करेंगे। आज दोपहर को ये मैच आपको स्टार्ट होता दिखने वाला है। बहुत इंटरेस्टिंग मैच, वन वन है सीरीज। क्या भारत अपने नाम ये सीरीज करने वाला है या साउथ अफ्रीका अपने घर पे ये मैच जीत जाएगी? क्योंकि होम एडवांटेज आपको पता है बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन वही हम चेस कर रहे हैं। इंग्लैंड को इंग्लैंड में हम काफ़ी अच्छा हरा के आए। अभी ऑब्वियसली एक मैच पड़ा है जो कि पोस्टपोन हो गया था, बट ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हराया। अब साउथ अफ्रीका को अगर हरा दिया तो भैया ये पूरे वर्ल्ड में मैसेज भेजेगा भारतीय टीम की जो टेस्ट मैच में परफॉर्मेंस रही है उसके लिए। अभी दोस्तों अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हो तो वेट किस बात का, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, टॉप के कमेंट में भी आपको लिंक मिल जाएगा। वेरीफाइड चैनल है, आप ध्यान रखिएगा किसी गलत चैनल में ना घुसे, तो ये चीज़ देखकर ही आपने हमारे टेलीग्राम में आ जाना है। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और Exchange22 का भी लिंक मिल जाएगा, जिसे अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो कर लें। उम्मीद करूंगा जिस तरीके की ये सीरीज़ हमारी जा रही है वैसे ही जाती रहे। मैंने आपको बताया लास्ट मैच मैंने कवर किया था, I was out of India. India पहुंचते ही ये मैच स्टार्ट था और मैंने स्पेशली घर पहुंचने से पहले आपके लिए ये मैच कवर किया था, because मैं जानता था ये मैच हमारे लिए अच्छा हो सकता है। और आप टीम देख सकते हो, रबाडा को कैप्टनसी देना काफ़ी अच्छा डिसीजन था, लेकिन game changing decision Temba Bavuma को लेना, वाइस कैप्टन शार्दुल ठाकुर को करना, ये दोनों गेम चेंजिंग डिसीजन साबित हुए थे। हल्का सा डिफरेंस, यानी एंगीडी की जगह अगर आप शायद दूसरा प्लेयर जो मैंने आपको सजेस्ट भी किए थे डुएन ओलिवियर, उनको लिया हो तो आपकी यहाँ पे रैंक वन हो सकती है। और आप जानते हो मेरे साथ कितने लोग तीन हज़ार पे थे, बहुत लोग आपको मिल जाएंगे FORECAST फैमिली से जो यहाँ पे रैंक फाइव पे आए हैं। सो अच्छा खासा आप यहाँ पे रैंक्स भी ला सकते हो और अच्छी खासी विन कर सकते थे। अगर नौ में से नौ हमने उस मैच में जीते जो मैंने कम ही लगाए थे, लेकिन जीते, तो यहाँ पे भी बीस में से बीस थे। दिस इज़ द सीरीज जो हमारी इस प्रकार जा रही है और आप उस मैच पे भी टीम देख सकते हो। ये भी team in fact three to four member भी विन कर रही थी, Rabada captain, Ashwin vice captain. But मस्त सी चीज़ क्या थी इसमें, सारे ही प्लेयर ड्रीम टीम में थे, विराट कोहली नहीं थे, लेकिन आपको पता है विराट कोहली के भी पैंसठ पॉइंट कम नहीं थे, ठाकुर नहीं थे, उनके भी सत्तर पॉइंट कम नहीं थे। मार्को यानसन को केवल चौदह परसेंट ने पहले मैच में लिया था, मज़ेदार एक सौ चौंतीस पॉइंट दिए। लेकिन इंटरेस्टिंग बात वही आपको बताई, नौ प्लेयर ड्रीम टीम के तो थे ही, लेकिन जो नहीं थे ठाकुर, उन्हीं को सेकंड मैच में वीसी किया। क्यों किया, लेट इट रिमेन सीक्रेट। अभी थर्ड मैच है, चलिए उस पर चलते हैं। थर्ड मैच खेला जाएगा न्यूलैंड्स केप टाउन में। आपको बता दूं ये भी बाकी ग्राउंड्स की तरह साउथ अफ्रीका के जो आप देख रहे हो फास्ट बॉलर्स को देता है सपोर्ट, लेकिन एक चीज़ यहाँ देखनी रहेगी, केप टाउन में ना बल्लेबाज भी रन्स कर रहे हैं। इनफैक्ट अगर आप आशीष नेहरा का इंटरव्यू देखोगे जो इस मैच से पहले रहा था, उन्होंने भी बोला कि एक्सपेक्टेड ये है कि इन तीनों मैचेस जो इस सीरीज़ में खेले गए हैं उसमें ये बेस्ट सरफेस आपको देखने को मिल सकता है। प्लस अभी दो मैच इंडिया को यहाँ खेलने को मिल गए, बैट्समैन थोड़ा सा यूज टू हो जाएंगे साउथ अफ्रीका के कंडीशंस को, तो उम्मीद कर रहे हैं बेहतर रन इस मैच में देखने को आपको मिल सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे बताऊं आपको, हर साल यहाँ पे जनवरी में मैच देखने को मिलता है। जनवरी में क्यों देखने को मिलता है? क्योंकि देखो छब्बीस दिसंबर जो रहता है, आपको बता दूं क्रिसमस का नेक्स्ट डे, उसे बॉक्सिंग डे बोलते हैं टेस्ट क्रिकेट में।
उस दिन जो मैच होता है वो आपको हर साल देखने को मिलता है साउथ अफ्रीका में, लेकिन जो उसका नेक्स्ट मैच होता है वो जनवरी में इसी ग्राउंड में केप टाउन न्यूलैंड्स में खेला जाता है। लेकिन अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे तो 2021 जनवरी का कहाँ गया, वो भैया कोविड खा गया। कोविड ने हमारी लाइफ में बहुत चेंजेस किए हैं और वही हुआ था, आपको पता है साउथ अफ्रीका में ही ओमिक्रॉन काफ़ी हद तक आया। आपको पता है अफ्रीका कॉन्टिनेंट में सबसे पहले बोट्सवाना में आया, फिर साउथ अफ्रीका में। तो वहीं से समझ सकते हो कि बहुत ज़्यादा जो है Covid South Africa even Africa के एरियाज़ में बहुत फैला था। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा 2020 में जो लेटेस्ट मैच टेस्ट मैच रहा है, इंग्लैंड ने साउथ अफ्रीका को हराया था। वो मैच मज़ेदार मैच था because उसमें डॉम सिबली ने बहुत अच्छी सेंचुरी करी थी। ये जो three ninety one four eight देख रहे हो ना, इसमें इंग्लैंड का ओपनर नॉट आउट था और वैसा ही कुछ इंडिया के किसी प्लेयर को करना होगा अगर सीरीज़ अपने नाम करनी है। सो वो कोई हो सकता है तो आपको लगता है कमेंट करके बताए। विराट कोहली की भी इस मैच में वापसी होने वाली है और इस बार तो उनकी डॉटर का बर्थडे भी है, तो अपनी डॉटर के बर्थडे पे वो क्या करने वाले हैं वो भी देखने में मज़ा आएगा। ठीक है, सो इंग्लैंड ने यहाँ 269 किया, साउथ अफ्रीका ने 223, इंग्लैंड ने 391 फॉर 8, साउथ अफ्रीका ने 248। तो यहाँ पे 38 में से 31 विकेटें फास्ट बॉलर्स को गई थी। रन्स आप देखोगे सेकंड इनिंग्स में इंग्लैंड ने 391 किया, दिस प्रूफ्स किया स्कोरिंग हो सकती है। और उसके पहले जनवरी में पाकिस्तान 177 और 294, साउथ अफ्रीका ने 431 किए थे। It's not a joke, 431 अच्छे स्कोर हैं, 31 में से 30 विकेटें फास्ट बॉलर्स को। पाकिस्तान खेली उसके बावजूद केवल एक विकेट स्पिन को। ठीक है, स्पिन को विकेट मिल जाती है, ऐसा नहीं है पाकिस्तान की स्पिन में एक्चुअली पाकिस्तान ने सारे खिलाए ही फास्ट बॉलर्स थे, स्पिनर्स कुछ खास खेले ही नहीं थे। उसमें भी जो विकेट थी आई थिंक शान मसूद जो पार्ट टाइमर है उनकी थी। रबाडा ने इस मैच में छह विकेटें ली थी, डुएन ओलिवर ने पांच ली थी। Duanne Olivier is a name जिनको ज़्यादा लोग नहीं ले रहे, but he is a super player, बहुत अच्छे फास्ट बॉलर हैं। थोड़ा सा इनके बारे में बताऊंगा, इनकी स्पीड कम हो गई है, गति कम हो गई है, इनकी स्टोरी बताऊंगा आगे जाकर। ठीक है, अभी रन्स के बात करते हैं। डीन एल्गार ने इस ग्राउंड पे 10 मैच में 708 रन किए हुए हैं, यानी 50 के एवरेज से खेलते हैं। सो ऑन एन एवरेज यहाँ डीन एल्गार अच्छा परफॉर्मेंस दे देते हैं। अठारह इनिंग्स में उन्होंने दो बार हंड्रेड किया है, तीन बार उन्होंने हाफ सेंचुरी करी है। जबकि बवूमा ने अपनी सात पारियों में पांच मैच खेले हैं जिसमें सात इनिंग्स आई हैं, उसमें एक हंड्रेड उनकी इकलौती हंड्रेड टेम्बा बवूमा की इसी ग्राउंड पे है, प्लस हाफ सेंचुरी उन्होंने यहाँ पे करी है। तो इकलौती हंड्रेड अगर बवूमा की टेस्ट क्रिकेट में जो है इसी ग्राउंड पे है तो वो हाई ऑन कॉन्फिडेंस आने वाले हैं। रबाडा ने भी छः मैच में यहाँ पे पैंतीस विकेटें लिया, तो वो एक्चुअली इस ग्राउंड पर अगर आप देखोगे ना कौन चलते हैं, स्विंग बॉलर्स चलते हैं। नंबर वन पे पता है कौन है इस ग्राउंड में, डेल स्टेन है। अब वो खेलने नहीं वाले इसलिए मैंने उनका नेम मेंशन नहीं किया। नंबर टू पे वो प्लेयर है जिन्होंने टेस्ट मैचेस में मुझे बहुत जिताया है, very underrated bowler, one non Philander, बहुत अच्छी स्विंग करते हैं, विकेट्स निकालते हैं। तो इस ग्राउंड पे मेरी नज़रों में कगिसो रबाडा तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन साथ में डुअन ओलिवियर भी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं टीम इंडिया की। टीम इंडिया में कुछ चेंजेस होने वाले हैं। लास्ट मैच में हनुमा विहारी खेले थे और काफ़ी अच्छा किया था। हनुमान विहारी के अच्छे परफॉर्मेंस के बाद यहाँ पे मुझे लगता है उनको बाहर करना ही पड़ेगा क्योंकि विराट कोहली वापसी कर रहे हैं, या फिर या तो उनको बड़ा कुछ डिसीजन लेना होगा कि किसी और को ड्रॉप करके, जो कि एक्चुअली मुझे दिख नहीं रहा, ठीक है। साथ ही में दोस्तों हनुमा विहारी अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, उनके साथ साथ आपको बता दूं मोहम्मद सिराज भी बाहर जा रहे हैं because वो दो मैच खेले लेकिन इंजर्ड हो गए हैं और काफ़ी हद तक उनकी जगह ईशांत आने वाले हैं। ईशांत की जगह उमेश भी आ सकते हैं, तो एक फास्ट बॉलर चेंज रहेगा। उमेश ने रिसेंट परफॉर्मेंसेज अच्छे किए हैं लेकिन ईशांत शर्मा भी कम नहीं है। Personally I feel Umesh Yadav शायद इस ग्राउंड पर बेहतर रहेंगे, but I don't mind even Ishant Sharma अगर आ जाए, because Ishant Sharma की अगर लय पकड़ लें ईशांत शर्मा, क्योंकि उनकी लाइन लेंथ सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट है टेस्ट मैचेस में, तो मुझे लगता है वो भी एक अच्छे हमारे लिए भारत के बॉलर बन सकते हैं। परफॉर्मेंस वाइज अभी तक रन आपको देखने को मिले हैं केएल राहुल के बल्ले से दोनों मैचेस में। मयंक अग्रवाल ने अच्छा किया फर्स्ट इनिंग्स में, सिक्सटी के बाद थोड़ा सा आप कह सकते हो कि कम परफॉर्मेंस आया, बट ट्वेंटीज़ भी खराब नहीं थे। It is a tough tough यहाँ पे अगर आप देखोगे कंडीशंस जो हैं भारत के प्लेयर्स के लिए पर्टिकुलरली, ठीक है। और बहुत ज़्यादा अगर फोर्टी फिफ्टी भी यहाँ कोई रन्स करके दे रहा है, counted as very good innings, ठीक है। सो चेतेश्वर पुजारा पहली तीन इनिंग्स में इनका भी बल्ला बिल्कुल नहीं बोला, जीरो सोलह और तीन। आप खुश नहीं होंगे क्योंकि पुजारा से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है। फाइनली लास्ट इनिंग्स में 53 की और actually it was unlike Pujara innings, बहुत तेज़ खेले थे। 80-85 के स्ट्राइक रेट से अगर पुजारा 50 कर रहे हैं तो पुजारा भी कुछ ना कुछ समझ रहे हैं कि there needs to be a change, और वो चेंज लास्ट इनिंग्स में दिखा। रहाणे ने बहुत अच्छा 58 किया, मैं कहूँगा इसमें लक इन्वॉल्व था, दो कैचेस ड्रॉप हुए थे, एक तो रबाडा की बॉल पे आया, सीरियसली रिमेंबर मार्करम का इजी सा कैच था, उन्होंने ड्रॉप कर दिया था, तो थोड़ा लक ने साथ दिया, लेकिन रहाणे भी थोड़ा सा रन्स मार रहे हैं। विराट कोहली को परफॉर्मेंस देना होगा, पहले मैच में 53 रन्स किए थे, 35 और 18। बाकी पंत शॉर्ट सिलेक्शन पे थोड़ी बातचीत करेंगे, द्रविड़ ने बोला था इनसे because last match में 17 रन अगर आपका पंत जैसा प्लेयर कर रहा है तो कहीं ना कहीं वीक परफॉर्मेंस आ रही है। अश्विन, शार्दुल ठाकुर हमेशा कंट्रीब्यूट करते हैं, ये दोनों प्लेयर्स कहीं से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। थोड़ी भी अगर फोर्थ फिफ्थ डे पे टर्न होने लगी ना, अश्विन साउथ अफ्रीका की चार पांच विकेट उस इनिंग्स में निकाल सकते हैं, तो अश्विन को तो मैं बैक करूंगा। ठाकुर को लास्ट मैच में बैक किया और परफॉर्मेंस आया, मैं उनको हमेशा बैक करता हूं, ठीक है। I still back him. आठ विकेट एक टेस्ट मैच में लेना, सात इनिंग्स में, सात पहली में, दूसरी में एक, इट्स नॉट ईजी, ठीक है। साथ ही में आपको वो थोड़े बहुत लोअर ऑर्डर में रन दे सकते हैं। So this is the performance. यहाँ जो बुमराह ने दो मैच में छः विकेट लिए हैं, दो मैच में ग्यारह शमी ने, इन बॉलर्स को भी आप जरूर लेके चलो। इंडिया के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड मैंने आपके लिए लिखा हुआ है। लोग यही चीज़ अगर लिखते भी हैं, वैसे तो सब लिखते ही नहीं है, स्टार प्लेयर्स की लिखते हैं, लिखते भी हैं ना तो it takes a lot of time, वो एक एक करके चार पांच का लिखते हैं। मैं इस तरीके से समझाता हूँ, आप कंपैरिजन करो सबका, you can compare them all. मान लो अगर आपको दो बैट्समैन में कंफ्यूजन है यार, आप पुजारा को लेना चाह रहे हो या विराट कोहली को, आप देखोगे ईजीली, देखो मैच में तो पांच डिफरेंस है, कोई बात नहीं, रन में तेरह सौ का डिफरेंस है और एवरेज भी ज़्यादा है कोहली की, सो इसलिए आप कोहली को प्रेफर करते हो। और आई थिंक अगर आप कोहली का कंपेरिजन किसी से भी करोगे तो कोहली का काफ़ी अच्छा ही मिलेगा। He is that sort of a player, जितनी हंड्रेड उतनी fifties, it's enough to say about him, ठीक है, कंसिस्टेंट प्लेयर हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे हम चलते हैं साउथ अफ्रीका की टीम पे। इनकी टीम की इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है बना, उससे पहले यहाँ पे मैं आपको गौर करवा दूँ, ईशांत और उमेश का कंपेरिजन कर लो। इक्यावन मैच में एक सौ छप्पन विकटें और एक हज़ार मैच में तीन सौ ग्यारह विकटें। अगर आप देखोगे रिकॉर्ड वाइज लगभग बराबर है। अगर इनकी भी अगर आप मैचेस डबल कर लो, विकेट डबल कर लो, वही तीन सौ बारह निकल के आ जाएंगी जो लगभग ईशांत की हैं। बट परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे, ईशांत ने इंडिया में मैचेस खेल के भी विकेट्स लिए हैं। So I do rate both the bowlers high, देखना होगा कल कौन आता है। साउथ अफ्रीका की टीम में दोस्तों कोई चेंज मुझे लग नहीं रहा। लास्ट मैच ये जीत के आए हैं, अगर कोई चेंज करना है तो मे बी केशव महाराज की जगह किसी और को लेके आ सकते हैं, बट केशव उनके कह सकते हो रेगुलरली वो प्लेयर है जो खेलते हैं और स्पिन करते हैं, उनके लिए इंडिया के सामने ज़रूरत नहीं पड़ी अभी तक, बट काम आ सकते हैं। प्लस ये लोअर ऑर्डर में ना कंट्रीब्यूट भी कर देते हैं। और ये जो आठ रन I think इन्होंने ऊपर आके मारे थे because ये कंसिस्टेंटली उनके लिए ज़रूरत पड़ने पर नाइट वॉचमैन का रोल भी करते हैं। और केशव महाराज ने फिफ्टीज़ भी कर रखी हैं टेस्ट मैचेस में। So watch out for this guy, but मैं इतना स्मॉल लीग में रिकमेंड नहीं करूँगा बिल्कुल भी। इनफैक्ट मैं कहूँगा आपको ज़्यादा ध्यान मत ही दो, ठीक है। अब डीन एल्गार दोनों मैचेस में हमने लिए, एक रीज़न था because he is the best batsman, मैं ईजिली बोल देता हूँ साउथ अफ्रीका की टेस्ट टीम में। हाशिम आमला के बाद एक यही प्लेयर है जो मैं कंसिस्टेंट मानता हूँ साउथ अफ्रीका टीम में। मार्करम अच्छे प्लेयर हैं, बट ये ज़्यादातर आप कह सकते हो कि फेल हो जाते हैं, कंसिस्टेंट नहीं है। जब मारते हैं तो ये सीधा 150, 180 ऐसा स्कोर भी कर सकते हैं। बड़े कॉन्फिडेंस प्लेयर हैं, एक इनिंग्स भी इनकी अच्छी चल जाती है तो ये काफ़ी बड़ी इनिंग्स खेल जाते हैं, ठीक है। कीगन पैटरसन लास्ट मैच में अच्छा खेले, I think अभी स्टिल यंग शोल्डर्स हैं, मैं इनके ऊपर प्रेफर करूंगा इवन राजीव वेंडर ड्यूसन या बवूमा को, बट इन्होंने लास्ट मैच में दिखाया 62 की क्लासी कवर ड्राइव इनिंग्स, बहुत अच्छे अच्छे कवर ड्राइव्स थे। इवन इन्होंने यहाँ पे लेग साइड पे एक दो फ्लिक्स अच्छे मारे थे, बट I still feel कि राजीव वेंडर ड्यूसन और Temba Bavuma are more reliable. Kyle Verreynne ने अपने फर्स्ट जो आपको क्विंटन डिकॉक के बाद देखने को मिली रिप्लेसमेंट काइले वेराइने की, अच्छा स्कोर कर दिया 21 रन का। अच्छा क्यों? क्योंकि टफ कंडीशंस पर बल्लेबाजी करी थी, दूसरी इनिंग्स में उतना मौका नहीं मिला, बल्लेबाजी ही नहीं आई। सो ये है इनकी टीम। मार्को यानसन ने दो मैच में बारह विकेटें, रबाडा ने दो मैच में तेरह, दोनों आर मस्ट पिक, सभी लेंगे, ठीक है। एंगिडी ने दो मैच में ग्यारह विकेटें और डुवेन ओलिवर ने दो मैच में मिलाकर इनफैक्ट एक ही मैच खेला है, चार विकेटें, ठीक है। साउथ अफ्रीका के हर प्लेयर का आप स्टैट्स देख रहे हो, आप इसमें किसी का भी स्टैट देखना चाहो आपकी नज़रों के सामने आप कंपेयर कर सकते हो, not a problem. दोस्तों अब हम आ गए मेरी फेवरेट एप्लीकेशन पे, और यदि अगर आप Exchange22 पे अभी भी नहीं हो ना FORECAST फैमिली के ओके, तो भैया आप कहाँ गायब हो। FORECAST फैमिली यहाँ पे खेल रही है, लगातार जीत रही है। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, अभी डाउनलोड नहीं किया तो कर लो with code forecast, because with forecast you will always be elite, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाह रहा था दोस्तों, मैं आपके लिए कुछ बोनस ऑफर प्लान करूँ तो वो आप क्या चाहते हो, हंड्रेड रुपीज़ का किया जाए या थाउजेंड रुपीज़ का किया जाए? क्योंकि हर कोई थाउजेंड शायद अभी ना डाले, इस वजह से मैं हंड्रेड ही सोच रहा हूँ आप लोगों के लिए। बट मेरे को पता है ये ऐप पे सभी का ट्रस्ट बन चुका है, it is one of the best applications. जब से मैं यहाँ पे आऊँ मुझे इससे ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली कोई एप्लीकेशन नहीं दिखी, और मैं आपको कोई चीज़ ऐसे ही नहीं बोलता हूँ, अगर आप मुझे जानते हैं तो ये चीज़ आपको पता ही होगा, ठीक है। अब ये एप्लीकेशन पे आप क्या करते हो, अगर आपको लगता है कोई प्लेयर अच्छा करने वाला है उसको बाय करते हो, अगर आपको लगता है कोई प्लेयर खराब परफॉर्मेंस देगा उसे सेल करते हो। तो आप किसी भी प्लेयर का ऑप्शन एक्सरसाइज कर सकते हो। मैं रबाडा को केवल एक बार बाय किया है, देखो प्राइस बहुत हाई है एट्टी, लेकिन मैं इनको बैक कर रहा हूँ। अगर ये छः विकेटें ले जाते हैं तो दोनों मैचेस में लिए हैं, ठीक है, पहले बता दूँ, तो ये फिर से अपने पॉइंट एक्सीड करेंगे। पाँच विकेटें भी लेते हैं तो साठ पॉइंट देते हैं, प्लस मेडन का भी तो एक पॉइंट है, और दस मेडन ही कर जाए तो दस पॉइंट वो, प्लस रबाडा आपको पता है थोड़े लोअर ऑर्डर में रन भी तो कर सकते हैं।
ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे आप बवूमा को पिक कर सकते हो। एक तो देखो आप ये आई बटन पे क्लिक करके इनके रिसेंट पॉइंट्स देखो, 60, 62, 80, 37, 18। पिछले तीन मैचेस में इन्होंने हर बार 60 क्रॉस किया और बाय 44 में अवेलेबल हैं, so can be tried. Keshav Maharaj को काफ़ी लोग सेल कर रहे हैं और अगर आप इनका आई बटन पे क्लिक करके देखोगे रिसेंट परफॉर्मेंस, भारत के सामने 19 और 22 ही पॉइंट है, लेकिन वेस्ट इंडीज़ के सामने 112 भी हैं और पाकिस्तान के सामने 87 भी, तो थोड़ा रिस्की है। मोहम्मद शमी को एक्चुअली आप बाय कर सकते हो, एक आधा शेयर इनका ले सकते हो, नो प्रॉब्लम, because ये रन्स भी कर लेते हैं, बट मेजरली इनकी विकेट्स के लिए ही इनको आप लेने वाले हो। Bumrah at 68 I can back him, I can say कि बाकियों के मुकाबले में जैसे रबाडा का रेट 80 है तो बुमराह का थोड़ा कम लगा मुझे, बुमराह को आप बैक कर सकते हो। फास्ट बॉलर्स की गेम है, ठाकुर साहब 70 पे मैंने दो बार लिए हैं, एक्चुअली 66 पे मैं I think मैंने दो बार लिए हैं, अब रेट 70 हो गया, सो थोड़ा सा देख कर। बाकी और I am not thinking कि किसी प्लेयर को लेना है। इसके अलावा मैंने यहाँ डुवेन ओलिवर को एक्चुअली सेल किया, बट सच बताऊँ तो after seeing the pitch conditions I feel that is a risky move. So अगर आप करना चाहते हो 1 या 2 शेयर्स कर सकते हो। मल्टी बैगर में आप क्या कर सकते हो, मल्टी बैगर में यहाँ पे रबाडा है और यानसेन है, इन दोनों को पिक कर सकते हो। इन दोनों को ही मैं सजेस्ट करूँगा और दो दो रिटर्न मेरे हिसाब से कम है इनका, मतलब इतना भी कम नहीं है क्योंकि सभी लोग इन्हीं को लेंगे और सबको पता भी है। बट अगर रबाडा करे 2.5 आता है तो आप 3-4 शेयर ले लेना, because अच्छा मूव बन जाएगा फिर वो। वेस्ट इंडीज़ आयरलैंड का match I think is already cancelled, मैंने अनफॉर्चुनेटली इस मैच पे ऑलरेडी वीडियो बना दिया था, but I won't upload it because ये 99% मैच पोस्टपोन होने वाला है due to Covid outbreak in the Ireland team, so watch out for this. दोस्तों जब आप अपनी टीम करने आएंगे आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में ऋषभ पंत और काइले वरायने मिलेंगे। देखो काइले वरायने ने एक मैच में 83 पॉइंट दिए हैं, जबकि ऋषभ पंत ने दो मैच में 159। तो क्या हम काइले वरायने के साथ जाके डिफरेंशियल पिक कर लें, क्योंकि काइले वरायने काफ़ी अच्छे कैचेस भी करते हैं और इनकी एक बार तो बल्लेबाजी भी नहीं आई। कर सकते हो, ये बहुत अच्छा डिफरेंशियल मूव साबित हो सकता है, but let's for now go safe with Rishabh Pant because हमें ऋषभ पंत की कैपेबिलिटीज़ का पता है। मैं मानता हूं कि बल्ले से लास्ट मैच में वो अच्छे नहीं रहे, बट वो स्कोरिंग कर सकते हैं, ठीक है। साहा और रिकल्टन मुझे अभी खेलते नहीं दिख रहे। बल्लेबाजी में दोस्तों यहाँ पे आपको सजेस्ट करूंगा केएल राहुल को बिल्कुल ड्रॉप ना करो। आखिरी दो मैचेस की परफॉर्मेंस आप देखोगे बहुत शानदार है, सुपर प्लेयर, और आपको लास्ट मैच में भी देखने को मिला होगा कि ऐसा लग रहा था बड़ा स्कोर करेंगे, but it takes only one good ball जो आउट कर सकती है आपको, और वही इनको एक अच्छी बॉल देखने को मिल गई थी और ये आउट हो बैठे थे। बट मैं राहुल को बैक करूंगा। In recent times I feel he is the most consistent player after Rohit Sharma, ठीक है। टेस्ट फॉर्मेट की बात हो रही है, इन सिर्फ और सिर्फ टेस्ट फॉर्मेट की, ठीक है। तो ज़्यादा उसमें मत चले जाना, ओडीआई में देखो, टी ट्वेंटी में देखो, ठीक है। बाकी अब यहाँ पे आपको बता दूँ डीन एल्गार का मैच में दो सौ बावन पॉइंट हो, तीन सौ बावन हो, एक सौ बावन हो, कभी भी मैं वो नहीं देखूंगा। मैं ये देखूंगा ये डीन एल्गार हैं, जो कि मैंने सीरीज़ की फर्स्ट मैच में बोला था, दो प्लेयर जो मेरे हिसाब से वर्ल्ड टेस्ट टीम के ओपनर होने चाहिए पिछले साल के, Dimuth Karunaratne and Dean Elgar, because दोनों बेस्ट प्लेयर रहे हैं, वेरी अंडररेटेड।
विकेट नहीं देते अपनी, उनका नाम उतना नहीं हुआ लेकिन परफॉर्मेंस है। और आप देख रहे हो डीन एल्गार का लास्ट मैच का फोर्थ इनिंग्स का performance, he was in fine form, ठीक है, इनको मैंने लिया। नेक्स्ट इन लाइन मेरे पास तेम्बाई बवूमा है, लेकिन मयंक अग्रवाल भी अच्छा खेले हैं और मयंक अग्रवाल ना मुझे टेक्निकली साउंड लगते हैं, I do like to take him. दोनों मैच में आप देखोगे अच्छा किया है, पहले में सिक्सटी, लास्ट मैच में ट्विन ट्वेंटीज़ किया था I think, so he can actually score well. थोड़ा सा आप कह सकते हो कि बवूमा को होम ग्राउंड का एडवांटेज है, बट then हमारे पास विराट कोहली अगर वापस आ रहे हैं यार, it is important to take Virat Kohli because Virat Kohli के साथ आप कॉन्फिडेंट फील करोगे। He is a super player, everybody knows it, और अपनी कैप्टनसी के अंदर और अच्छा करते हैं, तो let's see Virat Kohli क्या करते हैं। बाकी रहाणे पुजारा दोनों ने परफॉर्मेंस ठीक किया लास्ट इनिंग्स में, बट I still say कि थोड़ा सा रिस्की ही है इनको लेना। मार्करम ग्रैंड लीग पिक जरूर बनते हैं, राजीव वेंडर ड्यूसन भी ग्रैंड लीग पिक बनते हैं, ठीक है। पर्टिकुलरली अगर आपको एक सेलेक्ट करना है तो राजीव वेंडर ड्यूसन सजेस्ट करूंगा, मुझे ये टेक्निकली साउंड लगते हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी one of the best players रहे थे। ऑलराउंडर्स में दोस्तों मैंने देखो अभी ना यहाँ मैंने जगह छोड़ी हुई है, बवूमा या विराट कोहली, ये हमारा डिसीजन है और ये क्रेडिट पे भी आ सकता है। तो अभी ऑलराउंडर पे चलते हैं, जहां यानसेन और रवि अश्विन दोनों को मुझे लेना है। आंखें बंद करके दोनों मेरी पिक बनती है, यानसेन को भी दोनों मैचेस में लिया है, अश्विन को भी, और मैं फिर से बैक करूंगा। दोनों अच्छे क्वालिटी ऑलराउंडर्स हैं। फोर फाइव डाउन पे आपको दोनों की बल्लेबाजी देखने को मिल जाएगी, इनफैक्ट फाइव डाउन ही है दोनों का नंबर, प्लस बॉलिंग भी आपको करते दिख जाएंगे। हनुमा विहारी लास्ट मैच में अच्छा खेले, बट अगर खेलते भी हैं तो मैं उनको नहीं लूंगा because मुझे बाकी के ऑप्शंस पे जाना है। वर्ल्डर पहले मैच में खेले, but I still won't take him अगर खेलते भी हैं तो। बाकी ये प्लेयर अगर खेले ना तो इनको ग्रैंड लीग में ले लेना। जॉर्ज लिंडे, जयंत यादव और प्रणेलन सुब्रयान अभी नहीं खेलेंगे। बॉलिंग में दोस्तों हमेशा की तरह कगीजो रबाडा मेरी टीम में रहेंगे। हर मैच में अभी तक दोनों मैचेस में दोनों में कैप्टन किया, फिर से करूंगा, ठीक है, पहले ही बता रहा हूँ। शमी को दोनों में लिया लूंगा, शार्दुल को दोनों में लिया लूंगा, ये बुमराह को दोनों में लिया फिर लूंगा। अब देखो यहाँ पे सारी गेम आती है। ये सारे जो बॉलर्स हैं फास्ट बॉलर पिच को अनुकूल बैठ सकते हैं, विकेट्स निकाल सकते हैं। रबाडा थोड़े बहुत अंडर लोअर ऑर्डर में रन्स कर लेते हैं, शार्दुल ठाकुर भी वो काम कर सकते हैं। अभी दोस्तों अगर आप एंगिडी को ले लेते हो, आप पास क्रेडिट नहीं है फिर विराट कोहली के लिए, फिर तो आप पास बवूमा आ गए। यही चीज़ के लिए मैंने एक अपना आखिरी बैट्समैन छोड़ा था। लेकिन अगर आप एंगिडी की जगह ओलिवर को ले लेते हो, फिर आप पास क्रेडिट बचता है। यहाँ पे फिर आप क्या कर सकते हो, विराट कोहली को भी पिक कर सकते हो। सो ये एक्चुअली डिसीजन सिर्फ विराट कोहली को लेने का नहीं है, ये एंगिडी को ड्रॉप करने का भी है। अगर आपको विराट कोहली लेने हैं, you will have to drop Virat Kohli, you will have to in fact हाँ ड्रॉप विराट कोहली। सो ये चीज़ देख के चलना। बुमराह को मैं नहीं ड्रॉप करूंगा, I will still pick him. Ngidi को मैं फिर भी कर सकता हूँ, मैं बता दूं। सो डुवेन ओलिवर के साथ बवूमा या एंगिडी के, डुवेन ओलिवर के साथ विराट कोहली या फिर एंगिडी के साथ बवूमा, ये डिसीजन आपका गेम चेंजर बन सकता है। और यही जो है मुझे लगता है डिफरेंस मेकर होगा। पहले दो मैचेस में ना हमने डोमिनेट कर लिया है, अब सबकी टीम वही रहने वाली है। ये विराट कोहली वाला एक डिसीजन आएगा गेम में। मैंने अभी एंगिडी के साथ यहाँ पे बवूमा को ही लिया है। Virat being Virat, it's always risky to drop, so let's see कि अगर हमें ये महंगा पड़ सकता है। बट मेरी एक बार फाइनल टीम देख लेना, because मैं इस चीज़ पे सोचने वाला हूँ। बाकी डुवेन ओलिवर हैं, अच्छा कर सकते हैं। सिराज खेल नहीं रहे, केशव महाराज हैं, लेकिन जो भी बॉलर आता है ईशांत और उमेश में, वो भी एक फाइन पिकअप के लिए बन सकता है। फॉर the timing मेरी यही टीम रहने वाली है, जिसमें मैंने अपने कैप्टन एज यूजुअल यहाँ पे कगीजो रबाडा को किया, वाइस कैप्टन क्या के एल राहुल को किया जाए या फिर से शार्दुल को, दिल चाहता है वही जो लास्ट मैच में किया था शार्दुल ठाकुर। एक ऑप्शन आपको और दे रहा हूँ, मोहम्मद शमी, जो कम लोग करेंगे। फर्स्ट मैच में ही वॉज टेरिफिक, फिर से वो अच्छा काम कर सकते हैं। अरे यार अभी तक सब्सक्राइब ही नहीं की हो, पूरी वीडियो अठारह मिनट की देख ली लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया। आपके मन में क्या आ रहा है, बस लास्ट का पार्ट देखा था, बहुत गलत बात है। चलो अब जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और अगली वीडियो की वेट करो, बिकॉज जल्दी अगली वीडियो भी आपको देखने को मिल जाएगी।